हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं brand new R one five V four racing blue colour का complete down payment and finance video. अब दोस्तों आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं भाई, अब नया साल शुरू होने वाला है, यानी कि आज थर्टी फर्स्ट है एंड परसों आपको सॉरी आज थर्टी है, कल थर्टी फर्स्ट है, परसों नया साल शुरू हो जाएगा। सो गाइस नया साल शुरू हो जाएगा तो आप लोग बाइक लेने की सोच रहे होंगे, आपको बाइक खरीदनी होगी तो भाई नया साल में आप खरीदेंगे क्योंकि अब आपको नई बाइक चाहिए, जो ऐसी बात है नई मैन्युफैक्चरिंग बाइक चाहिए। सो इस वजह से तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले R N five V four के complete down payment and finance के बारे में। आज की जो वीडियो होने वाली दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। नहीं यार, पहले ये जान लेते हैं कि बाइक फाइनेंस कराने के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की नीड होती है। दोस्तों आपको बता दूं, बाइक फाइनेंस कराने के लिए सबसे पहले आपको आधार कार्ड की जरूरत पड़ती है। जी आधार कार्ड जो है सबसे इंपॉर्टेंट रखता है। आधार कार्ड के बाद दोस्तों आपको पैन कार्ड की जरूरत पड़ती है। पैन कार्ड के बाद दोस्तों आपको बैंक पासबुक की फोटोकॉपी लगेगी जिसमें आपकी सैलरी आती है। ध्यान रखिए वही पासबुक लगेगी जिसमें आपकी सैलरी आती है, क्योंकि यहाँ पे हमें शो करना है कि भाई हम यहाँ से इतने पैसे कमाते हैं, तो आप दिखा दीजिएगा। इन केस अगर आप जॉब नहीं करते तो फिर आप इनकम टैक्स रिटर्न यानी कि आईटीआर फाइल करते होंगे तो आप आईटीआर भी दिखा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस बाइक के कंप्लीट डाउन और सॉरी उसके बाद आपको दोस्तों कुछ फोटोज एंड कुछ साइन के बाद आपको बाइक फाइनेंस करके दे दी जाएगी। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में। आपको बता दूं दोस्तों यामाहा के जो R N five V four racing blue colour, आप ध्यान रखिए टॉप मॉडल है अपनी सेगमेंट का। ये ex showroom price one lakh eighty six thousand seven hundred rupees, एक लाख छियासी हज़ार सात सौ रुपये के आसपास की एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में तो मैं आपको क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आती है लगभग two lakh twenty five thousand, दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास की ये बाइक हमारे ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। अब आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में दोस्तों इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जो डाउन पेमेंट अमाउंट लिया है वो लिया है दोस्तों आपको बता दूं सिक्सटी फाइव थाउजेंड, पैंसठ हज़ार रुपये हमारा डाउन पेमेंट अमाउंट है। अब आपका बचा है बचा हुआ अमाउंट कितना है दोस्तों, एक लाख साठ हज़ार रुपये। अब एक लाख साठ हज़ार में आपका दस हज़ार रुपये प्रोसेसिंग फीस लगेगा। ध्यान रखिए जब भी आप बाइक फाइनेंस करा रहे हैं तो बिना फाइन बिना प्रोसेसिंग फीस दिए बाइक फाइनेंस नहीं होती। तो दस हज़ार रुपये प्रोसेसिंग फीस हो गया, अब टोटल अमाउंट कितना हो गया, एक लाख सत्तर हज़ार रुपये। अब एक लाख सत्तर हज़ार में दोस्तों हम निकालेंगे इंटरेस्ट यानी कि ब्याज। देखिए जब भी कोई फाइनेंसर कंपनी आपको फाइनेंस करके दे रही है तो जाहिर सी बात है भाई वो आपसे पैसे कमाएगी।
फ्री फोकट में तो आपको फाइनेंस करके नहीं देगी, ठीक है। अब दोस्तों फ्री फोकट में फाइनेंस करके नहीं देगी तो जाहिर सी बात है हमें इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, जिसे हम कहते हैं ब्याज। अब दोस्तों रेट ऑफ इंटरेस्ट डिपेंड करता है आपके सिविल स्कोर पर और आपकी सैलरी स्लिप पे। आज की इस वीडियो में हमने दस परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट किया है, तो आपके एक साल का जो इंटरेस्ट आएगा वो कितना आएगा, सत्रह हज़ार रुपये। ध्यान रखिए सत्रह हज़ार रुपये एक साल का इंटरेस्ट है। अब मान लीजिए बाइक को एक साल के लिए ही फाइनेंस करा रहे हैं तो एक लाख सत्तर हज़ार रुपये आपका टोटल अमाउंट है, उसमें आप सत्रह हज़ार को प्लस कर दीजिए तो टोटल अमाउंट हो जाएगा one lakh eighty seven thousand, एक लाख सत्तासी हज़ार रुपये। अब एक लाख सत्तासी हज़ार को आप ट्वेल्व यानी कि बारह से डिवाइड करेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह महीने होते हैं। तो आपकी जो मंथली ई एम आई आएगी वो कितनी आएगी, वो आएगी लगभग fifteen thousand five hundred eighty three rupees, पंद्रह हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपये आपको पे करने पड़ेंगे हर महीने। मान लीजिए दोस्तों बाइक को दो साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं, यानी कि चौबीस महीने आप ई एम आई पर पे करना चाहते हैं, तो दो साल के लिए आपको सबसे पहले दो साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। आपके एक साल का जो इंटरेस्ट है वो सत्रह हज़ार रुपये, सत्रह हज़ार इंटू टू करेंगे तो थर्टी फोर थाउजेंड, चौंतीस हज़ार रुपये जो आपके दो साल का इंटरेस्ट आएगा। अब दोस्तों चौंतीस हज़ार को जो है आप ट्वेंटी, एक लाख सत्तर हज़ार में प्लस कर दीजिए, टोटल अमाउंट हो जाएगा दो लाख चार हज़ार रुपये। दो लाख चार हज़ार को आप ट्वेंटी फोर यानी कि चौबीस से डिवाइड करेंगे, क्योंकि दो साल में चौबीस महीने होते हैं, तो आपकी जो मंथली ई एम आई आएगी वो आएगी लगभग साढ़े आठ हज़ार रुपये के आसपास की। मान लीजिए बाइक को तीन साल के लिए फाइनेंस करना चाहते हैं तो तीन साल के लिए आपको सबसे पहले तीन साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। आपके जो एक साल का इंटरेस्ट है दोस्तों वो है लगभग सत्रह हज़ार रुपये, सत्रह हज़ार इंटू थ्री कर दीजिए तो twenty one, fifty one thousand, इक्यावन हज़ार रुपये आपके तीन साल का इंटरेस्ट आएगा। एक लाख सत्तर हज़ार में इक्यावन हज़ार को प्लस कर दीजिए, आपका टोटल अमाउंट हो जाएगा दो लाख इक्कीस हज़ार रुपये। अब दो लाख इक्कीस हज़ार को दोस्तों आप डिवाइड कर दीजिए किससे, थर्टी सिक्स से, क्योंकि तीन साल में छत्तीस महीने होते हैं। आपकी मंथली ई एम आई बनेगी लगभग छः हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी कब तक, तीन सालों तक। तो ये था दोस्तों brand new Yamaha R one five V four racing blue का complete down payment and finance video. I hope दोस्तों वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।